अस्सलाम अच्छा भाई, आप लोगों को एक छोटा सा टॉपिक है Abstraction से रिलेटेड जो आप लोगों को रिसेंट पास पेपर्स के अंदर मिलता है। लाइक ये कॉन्सेप्ट जो है ये है पुराना, लाइक इसको हम पहले भी पढ़ते हैं, 9608 के अंदर भी स्टडी करते हैं। जो आप लोग एक तरीके से जो सूडो कोड के क्वेश्चन सॉल्व करते हो जो 9608 के अंदर हम करते थे, तो उसके अंदर आप लोग कुछ चीज़ें हैं जो कि सवाल को रीड करते वक्त करते थे, सही है। तो अब हम लोगों ने उसकी एक टर्म है which is known as Abstraction। क्या होती है ये थियोरेटिकल अभी तरीके से टॉपिक है, तो इसको डिस्कस करना है। मैक्सिमम इतनी ज़्यादा लाइक लंबी वीडियो नहीं होगी, बहुत छोटा सा कॉन्सेप्ट है, इतना ज़्यादा डिटेल में नहीं है और बहुत आसान चीज़ है। सिर्फ थोड़ा सा बस इसको अगर यहीं से देख लेते हो तो, और कुछ पास के क्वेश्चन हैं इससे रिलेटेड जो कि आप लोगों के 9618 में अब आए हैं, और इस दफ़ा भी शायद चांसेस है कि आ जाएं क्योंकि 2022 में ये सवाल नहीं आए इसके Abstraction से रिलेटेड। दो चीज़ें थियोरेटिकल के अंदर जो एडिशनल हैं वो डिकम्पोजिशन और Abstraction। तो डिकम्पोजिशन जो 2022 में आया है लेकिन Abstraction नहीं आया है, तो एक तरीके से इसके चांसेस थोड़े बहुत बढ़ जाते हैं कि शायद आप लोगों का पेपर में आ जाए। अभी जो रिसेंट पेपर है Abstraction का जो सवाल आते हैं वो आ सकते हैं, तो इनको ज़रा देख लेते हैं। कुछ भी इतना कोई याद करने वाली चीज़ नहीं है, बेसिक कॉन्सेप्चुअल चीज़ है, तो उसको ज़रा देखते हैं। अच्छा भाई, अगर हम बिल्कुल बेसिक्स पे जाएं कि Abstraction होती क्या है, और मैं इसको ज़रा आप लोगों को लिंक करूं कि ये आप लोग ऑलरेडी कर चुके हो इस चीज़ से, कि अगर तुम लोग सपोज करो जिस तुम लोग सवाल पढ़ते हो 9608 का, तो उसमें कुछ प्रॉब्लम्स दी हुई होती हैं तुम लोगों को, कुछ मॉड्यूल्स की इन्फॉर्मेशन दी हुई होती है और कुछ चीज़ें दी हुई होती हैं। तो उससे रिलेटेड अगर हम बात करते हैं Abstraction की, तो उसमें तुम लोग करते क्या हो, उस सवाल के अंदर तुम लोग पढ़ते हो उसको, जो तुम लोगों का सिनेरियो दिया हुआ होता है उस सिनेरियो में से तुम अपनी काम की चीज़ निकालते हो कि भाई अच्छा उसने कहा है कि how many numbers, चलो मैंने इस चीज़ को देख लिया कि भाई मुझे फॉर एग्जांपल नंबर्स की कैलकुलेशन करने के लिए मुझे कुछ काउंटिंग चाहिए होगी, सही है, काउंटिंग करनी होगी। और मैंने देखा कि भाई मुझे क्या, मेरे लिए कोई भी अगर एक सिनेरियो ले लो, उससे रिलेटेड मुझे क्या क्या चीज़ें उस पर्टिकुलर प्रॉब्लम से रिलेटेड क्या क्या चीज़ें मेरे लिए काम की चीज़ें हैं और क्या क्या चीज़ें मेरे लिए काम की चीज़ें नहीं हैं। इस पर्टिकुलर चीज़ को कहते हैं Abstraction, जिसमें हम लोग एक ऐसी टेक्निक है जिसमें हम लोग आइडेंटिफाई कर रहे होते हैं कि भाई ये पर्टिकुलर चीज़ मेरे काम की है, ये मेरे काम की नहीं है। फॉर एग्जाम्पल कि अगर हम बात करते हैं, आ, कोई सिनेरियो देख लेते हैं कि अगर मुझे बनाना है लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम बनाना है, सही है, हम बाद में पढ़ेंगे इसका जो कंटेंट लिखा हुआ है, पहले सिर्फ बेसिक्स क्लियर कर लें ताकि आप लोगों की परेशानी दूर हो कि आप लोगों ने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है। अगर मैं बात करता हूँ लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम की, लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम, सही है। अगर मैं तुम लोगों से बोलता हूँ लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम मुझे एक बनाना है जिसमें मुझे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जो हैं वो मुझे रजिस्टर कर सकें मेरे क्लासेस के अंदर। अगर मुझे ये बनाना है कि भाई ऑनलाइन सिस्टम बनाना है, ठीक है, ऑनलाइन क्लासेस होंगी, क्या इसके अंदर एक सवाल है, एक नॉर्मल सा बेसिक सा क्वेश्चन देखते हैं इसमें कि क्या मुझे इसके अंदर लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम बना रहा हूँ, ऑनलाइन है, ऑनलाइन कोर्सेज होंगे, क्या मुझे इसके अंदर मेरे एड्रेस की ज़रूरत है आप लोगों को?
सवाल। सही है? बेसिक सा क्वेश्चन है कि क्या मेरे एड्रेस की ज़रूरत है आप लोगों को? बिल्कुल भी नहीं है। आप लोगों को मेरा एड्रेस नहीं मालूम। अगर मैं बात करता हूँ, अभी आप लोग क्लासेस ले रहे हो, आप लोगों को मेरे बारे में कुछ भी नहीं मालूम, एड्रेस नहीं मालूम। अच्छा, क्या मेरी क्वालिफिकेशन की आप लोगों को ज़रूरत है? टू सम एक्सटेंट है, लेकिन अभी अभी छोड़ दो। तो क्या क्वालिफिकेशन की ज़रूरत है अगर कुछ पढ़ना है? नहीं, ये मेरे लिए इसेंशियल नहीं है। अच्छा, अब मैं अगर बात करूँ क्या क्या चीज़ें मेरे पास ज़रूरी होंगी मुझे लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम बनाने के लिए, मुझे क्या क्या चीज़ें चाहिए होंगी। मुझे चाहिए होगा for example registration form, registration form चाहिए होगा, रजिस्ट्रेशन डेट हो गई, कब आपकी रजिस्ट्रेशन ओपन हो रही है, फिर उसके बाद इसमें फ़ीस हो गई कि भाई कितनी फ़ीस है, ये मुझे चाहिए होगी लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम में कि एक पर्टिकुलर कोर्स जो है वो उसकी क्या फ़ीस है। तो ये सब चीज़ें क्या है, ये इसेंशियल चीज़ें हैं। किस चीज़ के लिए इसेंशियल चीज़ें? आपके लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम के लिए। अच्छा, ये क्या हम लोगों को उसका फ़ायदा क्या होता है भाई, Abstraction के फ़ायदे क्या हैं, नुकसानात, फ़ायदे क्या हैं, मतलब इससे हमें मिलता क्या है। देखो, जब भी हम लोग Abstraction करते हैं और आप लोग कर रहे होते हो, लेकिन इस टर्म का जो टर्म का मतलब है ये बस आप लोगों को नहीं पता। तो Abstraction जो होती है उससे हमें फ़ायदा ही होता है कि हम लोगों की जो प्रॉब्लम है वो बहुत ज़्यादा सिंप्लीफाई हो जाती है। अच्छा भाई, ये मेरे काम की चीज़ें थी, मैंने ये आइडेंटिफाई कर लिया, बाकी चीज़ों को मुझे काम देखना ही नहीं उनकी तरफ। मैंने जो मेरे लिए रेलिवेंट और इसेंशियल चीज़ें थी वो मैंने उठा ली हैं, अब उससे मैं अपने प्रोग्राम को बनाऊंगा। तो इस चीज़ को कहते हैं भाई Abstraction। तो कुछ भी इतना मुश्किल कॉन्सेप्ट नहीं है, that's it, बस इतना ही कॉन्सेप्ट था। बस इसके पासवर्ड वगैरह देखेंगे और थोड़े बहुत थियोरेटिकल क्वेश्चन हैं इसके, एक बेनिफिट से रिलेटेड वो देखना है बस, और कुछ भी नहीं है। सही है, और कुछ याद करने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि Abstraction जो है वो सिनेरियो डिफरेंट देगा, तो रट्टा मारने वाली चीज़ है ही नहीं। अभी मैं तुम लोगों को क्वेश्चन दिखाता हूँ तो उसमें देखते हैं अभी हम लोग। चलो उसको ज़रा पढ़ते हैं। अगर वो डेफिनेशन पूछता है, Abstraction is basically a process. Process को अगर मैं टेक्निक कर दूं तो वो ज़्यादा बेहतर अप्रोच है। सही है, या प्रोसेस भी ठीक है, एक ही बात होती है। Abstraction is the process, मतलब is a technique of simplifying. Simplifying मतलब उस पर्टिकुलर कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम को जो भी आपको सिनेरियो दिया हुआ है, जैसे आपको कोई बुक मैनेजमेंट सिस्टम बनाना है, कोई आपने बुकिंग सिस्टम बनाना है, एयरलाइन बुकिंग सिस्टम बनाना है, ट्रेन बुकिंग सिस्टम बनाना है, तो आप लोग क्या करते हो, कोई भी प्रॉब्लम है उसमें आप लोग फोकस करते हो किस चीज़ पे, by focusing on the essential. Essential is a keyword. किस चीज़ का कीवर्ड है कि भाई बहुत काम की चीज़ें जो है मेरे पास, मुझे वो लेनी है बस। Essential features and ignoring irrelevant details, जो मेरे काम की चीज़ें नहीं है, जैसे अभी हमने एड्रेस वगैरह हो गया, मेरा मेरी क्वालिफिकेशन हो गई, मेरा नाम हो गया, मेरी एज हो गई, जो भी मुझसे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है वो आप लोगों के लिए किसी काम की नहीं है। लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम के कोई काम नहीं आएगी आप लोगों के, तो वो सब क्या है, इररेलेवेंट डिटेल्स। तो हम इसको इग्नोर करते हैं, इनको अलग करते हैं, जो काम की चीज़ें उनको हम लोग समझते हैं, बस इतना सा कॉन्सेप्ट है। अगर इसको याद करना चाहो इसको याद कर लो, अपने अल्फाजों में लिखना चाहो अपने अल्फाजों में लिख दो। मैं यही प्रेफर करूंगा कि अपने अल्फाजों में लिखो, कुछ कीवर्ड्स को अपने दिमाग में रख लो, जैसे एसेंशियल फीचर्स हो गया, इरेलीवेंट डिटेल्स हो गया, और कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम को सिंप्लीफाई करना हो गया। बस अपने कुछ कीवर्ड्स दिमाग में रखो, that's it, काफ़ी इतना। चलो अच्छा भाई, हम इसकी ज़रूरत क्यों पड़ती है इस पर हम डिस्कशन कर चुके हैं, लेकिन देख लेते हैं और ज़रा डिटेल में कि इसकी ज़रूरत क्या है और इसकी नीड क्यों है। भाई हम लोगों को नीड की अगर बात करूँ ना, सिर्फ मैं बेनिफिट्स की और नीड में थोड़ा सा डिफरेंस है। नीड की अगर हम बात करते हैं तो इससे हम लोगों को हम लोगों को इसकी ज़रूरत क्यों है, सही है। बेनिफिट्स भी तकरीबन टू सम एक्सटेंट सेम ही मायने में आ जाता है कि नीड और बेनिफिट्स जो हैं Abstraction के, वो एक ही इसका मतलब हो जाता है कि अगर नीड क्यों होती है, हम लोग ज़रूरत क्यों होती है उसकी, हम लोगों को प्रॉब्लम को सिंप्लीफाई करने के लिए ज़रूरत होती है, वही उसका एक तरीके से बेनिफिट हो जाता है कि अगर वो आपकी प्रॉब्लम को सिंप्लीफाई कर देता है तो वो बेनिफिट हो गया। हमें सिंप्लीफाई करने की ज़रूरत पड़ती है, वो नीड हो गई, सही है। तो ये दो छोटी बहुत थोड़ा बहुत इनमें डिफरेंस है, जबकि मायनी तकरीबन इनका सेम ही होता है। हम लोगों के पास जिसका मीनिंग है, हम लोगों के पास बेनिफिट्स और नीड का वो तकरीबन सेम ही है कि अगर हम बात करते हैं नीड की, वो जी वो चीज़ हम लोगों को ज़रूरत है, उसी चीज़ को अगर हम लोग परफॉर्म करते हैं तो वो बेनिफिट में बन जाएगा हम लोग का, सही है। तो जैसे अभी मैंने जैसे समझाया तुम लोगों को कि मुझे नीड है कि मेरा कोड जो है वो सिंप्लीफाई हो जाएगा, सही है, ये Abstraction की मेरे पास एक नीड है। अब उसी चीज़ को मैं अप्लाई कर दूं कि भाई मेरा बेनिफिट क्या है इसका, कि भाई ये सिंप्लीफाई हो चुका है, तो बस ये डिफरेंस है, इसको ज़रा पढ़ लेते हैं। The solution is simplified and makes the problem easier and quicker to design. Design मतलब डिज़ाइन में बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, हम लोगों के पास डिज़ाइनिंग बहुत सारे तरीके से हो सकती है, हम लोगों के पास फ्लो चार्ट की डिज़ाइनिंग हो सकती है, हम लोगों के पास स्ट्रक्चर चार्ट्स हो सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें हम लोगों के पास यहाँ पे ऑप्शन हैं, एल्गोरिथम्स हो सकते हैं, सूडो कोड हो सकते हैं, कुछ भी आप लोग इसमें डिज़ाइन को कंसिडर कर सकते हो। The solution is simplified, जो भी आपका सोल्यूशन है वो सिंप्लीफाई कर दिया जाता है, it makes the problem easier and quicker to design, बस। उसके बाद दूसरा बेनिफिट देखते हैं, ये एक हो गया आप लोगों का। The system is tailored to the need of user. अच्छा, इसका क्या मतलब है भाई, हम लोग जो भी यूजर की रिक्वायरमेंट्स होती हैं, जो भी आपका सिनेरियो दिया हुआ होता है, वो आपकी यूजर की रिक्वायरमेंट्स हैं, सही है। उसके मुताबिक अपने डिज़ाइन को बनाना, उसके मुताबिक अपने डिज़ाइन, अपने जो सिस्टम है उसको डिज़ाइन करना, इस चीज़ का ये मतलब है आप लोगों का कि the system is tailored. Tailored मतलब उसको डिज़ाइन किया जा रहा है ताकि वो यूज़र की रिक्वायरमेंट्स को मीट कर सके, सही है। इसको अपने अल्फाजों में लिखना चाहो अपने अल्फाजों में लिख सकते हो, कोई टेंशन नहीं। अगर ये कीवर्ड याद नहीं हो रहा टेलर्ड तो कोई मसला नहीं। The system is tailored concept समझो उसका बस कि यूजर की रिक्वायरमेंट को मीट करने के लिए हम लोग अपने सिस्टम को डिजाइन कर पाते हैं, सही। The system is tailored to the need of users, मतलब अपने सिस्टम को हम डिजाइन करते हैं ताकि यूजर की रिक्वायरमेंट्स को मीट कर सकें, सही जी। ये बेसिक से कॉन्सेप्ट्स हैं। अब जरा पासवर्ड्स की तरफ चलते हैं। अच्छा, अब जो है पासवर्ड्स के अंदर जो सिनेरियो है वो आपको कुछ तरीके से सवालात देता है Abstraction के, और कुछ भी याद करने की जरूरत नहीं है इसके अंदर। क्यों याद करने की जरूरत नहीं है? क्योंकि वो आपको सिनेरियो हमेशा डिफरेंट देगा और उस सिनेरियो के मुताबिक पूछेगा कि इसमें काम की चीज़ें क्या है और काम की चीज़ें क्या नहीं है। तो वो आपने, और इसके कोई फिक्स आंसर्स नहीं है। फिक्स आंसर्स मतलब हो सकता है कि शायद मैंने कोई मार्क्स बनाते हुए कोई पॉइंट, पर्टिकुलर पॉइंट जो है मिस कर दिया हो, सही है, शायद और भी चीज़ें चाहिए होंगी, इसेंशियल चीज़ें और भी होंगी। तो ज़रूरी नहीं है कि आप लोग जो हो फॉर एग्जांपल इसको याद करने बैठ जाओ, अच्छा ये अगर आ जाता तो ये लिखना है, नहीं, बेसिक कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, खुद सोचना होगा उधर ही आपने। अभी मैं जैसे करके दिखाता हूँ आप लोगों को कुछ सवाल इसके।
अच्छा जी, अब हम लोगों के पास यहाँ पे एक क्वेश्चन है which is basically related to 9618 का क्वेश्चन है, ज़रा पढ़ते हैं इसको। अब वो यहाँ पे हमसे कह रहे हैं a system is being developed to help manage book loans in a library. अच्छा, बुक लोन्स का क्या मतलब है? ये पैसों की बात नहीं हो रही, ये लोन्स पैसों वाले नहीं है, बुक को रेंट करना, बुक को बोरो करना वाला जो सिस्टम होता है लाइब्रेरी के अंदर, उसकी बात हो रही है, उसको डेवलप कर रहे हैं। तो उसमें क्या क्या चीज़ें चाहिए होंगी जरा देखते हैं। रजिस्टर्ड यूजर्स, जो भी रजिस्टर्ड यूजर्स हैं, अच्छा यूजर्स की बात हो रही है तो यूजर्स में क्या क्या चीज़ें आ जाती हैं हमारे पास? हमारे पास यूजर्स में यूजर नेम्स होते हैं, उनके पासवर्ड्स, जो भी अगर कोई यूनिक उनका आइडेंटिफायर, यूजर आईडी हो गई, सही है। तो ये सब चीज़ें रजिस्टर्ड यूजर से हम लोग इसको समझ सकते हैं। May borrow books from the library, शायद वो बोरो करें, बुक्स को बोरो करें, लोन करें from the library for a period of time, मतलब कुछ पर्टिकुलर टाइम के लिए वो बुक्स को लेना चाह रहे हैं, ठीक है जी। अब वो क्या कह रहे हैं, स्टेट थ्री आइटम्स, कुछ भी तीन आइटम्स बताओ मुझे ऑफ डेटा, डेटा के बारे में बताना है आपने, that must be stored, जो कि आप लोग स्टोर करोगे फॉर ईच लोन। एक बुक को बोरो किया है तो क्या क्या चीज़ें आपके सिस्टम के अंदर स्टोर करनी पड़ेंगी आपको। भाई बहुत ही कोई मतलब इसमें कुछ ऐसा नहीं है कि आप इसको याद करने जाओ कि याद करके बैठ जाओ कि भाई लोन के वक्त मुझे ये तीन चीज़ें चाहिए होंगी, नहीं, सोचो उसके बारे में, सोचना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पेपर टू बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्चुअल पेपर हो चुका है, सिर्फ थोड़ा बहुत सोचो उसके बारे में कि एक लोन करते वक्त, एक बुक को बोरो करते वक्त क्या क्या चीज़ें होती हैं। उसकी बुक का जो आईडी नंबर है वो ले लेते हैं हमारे पास, बुक आईडी, इसके कोई फिक्स आंसर्स नहीं है, मैं तो मार्क्सिंग पे फोकस करूंगा, लेकिन आप लोग जो लिखना चाहो, लेकिन रेलेवेंट होने चाहिए इससे। ये नहीं कि तुम लोग लिख कर आ जाओ कि भाई अपनी तरफ से कुछ भी लिख कर आ जाओ, थोड़ा बहुत सोच के लिखो कि क्या क्या चीज़ें मार्क्सिंग में हो सकती हैं। बुक आईडी हो गई, यूज़र आईडी हो गई, या यूज़र नेम बोल दो, यूज़र नेम हो गया आप लोगों का। उसके बाद जो पीरियड ऑफ टाइम, मतलब रिटर्न डेट के कब वापस करेगा भाई बुक को जो लोन किया उसने, बोरो जो किया, रिटर्न डेट। तो ये कोई ऐसे सब जवाबात नहीं है कि आपको इसको याद करके जाओ या कहीं बुक में लिखे हो, ये बेसिक नॉलेज है कि एक प्रॉब्लम है उसके मुताबिक सोचो कि क्या क्या चीज़ें चाहिए होंगी। स्टेट वन आइटम, एक आइटम बताओ ऑफ डेटा, डेटा के बारे में बात हो रही है, that will be required in the library system. अब ये लाइब्रेरी सिस्टम की बात हो रही है, ये ऊपर क्या चीज़ थी, ऊपर कौन सा कॉन्सेप्ट था हमारे पास, बुक लोन की बात हो रही थी in, in the library system but does not need to be stored for each loan. मतलब लोन के लिए हमें नहीं चाहिए होंगे, हर लोन के लिए नहीं चाहिए, लेकिन लाइब्रेरी सिस्टम में मौजूद होगा, सही है। लाइब्रेरी सिस्टम एक बहुत बड़ा सिस्टम होता है, उसके अंदर फिर बुक बोरो का सिस्टम भी एक मॉड्यूल होता है। जैसे फॉर एग्जांपल ये आप लोगों का लाइब्रेरी सिस्टम आपने बनाया, उसके अंदर एक छोटा सा मॉड्यूल बुक बोरो का भी है, सही है। अगर स्ट्रक्चर चार्ट के थ्रू समझना है तो एक मॉड्यूल है लाइब्रेरी सिस्टम का, उसके अंदर जो है हमारे पास एक और मॉड्यूल है which is related to book loan का कॉन्सेप्ट है। अब वो पूछ रहे हैं कि हम लोगों के पास जो लाइब्रेरी सिस्टम है उसमें ऐसा क्या क्या चीज़ें चाहिए होंगी हम लोगों को, सही है। तो बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं कि बुक की इंफॉर्मेशन हो गई, बुक के टाइटल्स हो गए, किस किस ने ली है, कितनी बुक्स जा चुकी हैं, कितनी बुक्स रहती हैं, बहुत सारी चीज़ें लिख सकते हो, आपकी अपनी मर्जी है, लेकिन कोशिश करो, सोचो इसके बारे में, लाइब्रेरी सिस्टम में क्या क्या चीज़ें चाहिए होती हैं। एक एग्जाम्पल मैं दो तीन एग्जाम्पल दे देता हूँ। यूज़र नेम, यूज़र का एड्रेस हो गया, यूज़र का फ़ोन नंबर हो गया, उसकी डेट ऑफ बर्थ हो गई। ये जब आप लाइब्रेरी सिस्टम क्रिएट करते हो तो उसको चाहिए होगा। बुक के टाइटल्स हो गए, बुक के authors, publishers, I S B N number मतलब इंटरनेशनल स्टैंडर्ड बुक नंबर हो गया, फिर उसकी प्राइस क्या है बुक की, उसकी कब वापस करोगे, कब वापस नहीं करोगे, वो कब आएंगी आपके पास बुक्स अवेलेबल होंगी। सही, ये सब चीज़ें क्या हैं, ये सब आपकी वो पर्टिकुलर आइटम्स हैं जो कि आप लोग लिख सकते हो। तो मैं एक इनमें से चूज कर लेता हूँ, which is book title. Book title कुछ भी लिख सकते थे, इसमें कोई टेंशन की बात नहीं है। सही जी। अब वो कह रहे हैं वन ऑपरेशन। अभी हमने ऊपर जो बात की वो डाटा की बात की है, अब हम बात करें ऑपरेशंस की। One operation that manipulates the data stored, एक मैनिपुलेट करता है उसकी वैल्यूज को चेंजेस करता है उसके अंदर, the data stored for each loan, जो भी लोन के लिए डाटा स्टोर हुआ है जैसे book ID, user name, return date, उसको चेंज करता है। ऑपरेशन मतलब तकरीबन इसको समझ लो फंक्शंस वगैरह, मेथड्स वगैरह हो गए और फंक्शंस और प्रोसीजर्स हो गए। Would produce a list of all overdue books, ये जो है एक ऑपरेशन है जो कि list of all overdue books आप लोगों को जनरेट करके देगा। सही है। अब मुझे इसमें दो और ऑपरेशन बताओ, दो और क्या क्या चीज़ें इसमें इस्तेमाल हो सकती हैं पूरे सिस्टम को डेवलप करने के लिए। कुछ भी लिख सकते हो लेकिन रिलेटेड टू लाइब्रेरी सिस्टम। सही है। फॉर एग्जाम्पल मुझे देखना है कि भाई जिस बंदे ने, आ, एक बंदा है उसने कितनी बुक्स हायर की हैं। सही है। मुझे देखना है कि भाई कितनी बुक्स उसने हायर की हैं, तो मैं इसमें कुछ ऑपरेशन लिख सकता हूँ, उसको एक्सप्लेन कर दूंगा मैं। आइडेंटिफाई को बोले तो बेसिक से एक्सप्लेनेशन आएगी। View the loan history, view the loan history for a given user, एक यूजर का, फॉर अ गिवन यूजर। सही, एक ये आपका ऑपरेशन आ सकता है। और कोई ऑपरेशन कुछ भी हम लोग लिख सकते हैं कि हमने किसी पर्टिकुलर यूजर से कांटेक्ट करना है, या एक और चीज़ आ सकती है view the loan history for a given book. सही है, अगर आपको बुक के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए था वो भी लिख सकते हो। और उसका ऑपरेशन टू हम लोग अभी जो यहाँ पे कंसिडर करेंगे which is contact a user. Okay, थोड़ा सा डिफरेंट हो जाए, कॉन्टैक्ट अ यूज़र जो कि जिसकी आपकी जो जिसकी बुक जो है वो ओवरड्यू हो चुकी होगी। कॉन्टैक्ट अ यूज़र, क्या लिखें इसको हम लोग, contact a user of which the user the date is, या the book is overdue कर देते हैं, which the book is overdue.
कुछ भी लिख सकते हो, एक्सप्लेन करना चाहो एक्सप्लेन कर दो। तो ये बेसिक से मार्क्स हैं, इजी मार्क्स हैं, थोड़ा बहुत सोचना है बस, दो तीन पाँच मार्क्स इजी। मार्क्स भी यहाँ पे अवेलेबल है। एक और सवाल देख लेते हैं, जल्दी जल्दी से कर लेते हैं। अच्छा जी, अब वो हमसे यहाँ पे क्या कह रहा है, अब एयरलाइन सिस्टम की बात हो रही है, एयरलाइन सिस्टम की बात हो रही है। Wants to provide passengers with information about individual flights and allow them to book their flights using an online booking system. अब ऑनलाइन बुकिंग सिस्टम में क्या क्या चीज़ें आप लोगों को रिक्वायरमेंट होती है, किस चीज़ की आप लोगों को ज़रूरत होती है, वो सब वो सब चीज़ें आप लोगों से पूछ रहा है कि क्या चीज़ इसेंशियल है, क्या चीज़ not essential है, उसको आपने आइडेंटिफाई करना है। तो अगर मैं कहता हूँ booking system, tick one box in each row of the table to indicate whether each of the information would be essential for customers. Customers के लिए क्या क्या चीज़ें ज़रूरी हैं when making the booking, सही है। अब हम इसमें एक एक पॉइंट को देखते हैं और सोचना है इसके बारे में कि डिपार्चर टाइम, क्या डिपार्चर टाइम मेरे मुझे जब बुक कर रहा होता है उसको सिस्टम को दिमाग में लेकर आओ कि जब हम किसी भी किसी भी फ्लाइट को बुक कर रहे होते हैं तो क्या हमारे पास डिपार्चर टाइम दिखा रहा होता है? बिल्कुल हम लोगों के पास डिपार्चर टाइम भी दिखा रहा होता है और अराइवल टाइम भी दिखा रहा होता है, सही है। तो ये मेरे पास एसेंशियल है। क्या मेरे पास फ्लाइट नंबर दिखा रहा होता है जब हम बुक कर रहे होते हैं? सही है। उस वक्त हम लोगों को फ्लाइट नंबर नहीं, नहीं दिखाता है हम लोगों के भाई कि भाई ये हम लोगों की जो इन्फॉर्मेशन है बुकिंग के वक्त ज़रूरत नहीं है कि आप कौन सी फ्लाइट नंबर उसका क्या है, सही है। एयरलाइन की बात अगर होती है तो वो बात अलग है हम लोगों की, सही है। लेकिन अभी किस चीज़ की बात हो रही है कि फ्लाइट का नंबर क्या है, कि कौन सा एयरप्लेन कौन सा है भाई, सही, तो उसकी हम लोगों को ज़रूरत नहीं पड़ेगी, not essential, booking करते हुए ज़रूरत नहीं पड़ेगी। डिपार्चर एयरपोर्ट, क्या हम लोग को ये दिखा रहा होता है कि भाई आप कहाँ से जाना चाह रहे हो, फॉर एग्जांपल इस्लामाबाद का एयरपोर्ट है या पाकिस्तान कराची का एयरपोर्ट है, कहाँ का एयरपोर्ट है, तो ये भी चीज़ आइडेंटिफाई करवाता है। और कहाँ जाओगे, अराइवल एयरपोर्ट भी आप लोगों को बता रहे होते हैं बुकिंग सिस्टम के बाद, तो ये भी ज़रूरी चीज़ है। फिर उसके बाद एयरक्राफ्ट टाइप, एयरक्राफ्ट टाइप वही वाली बात आ गई भाई, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता बुकिंग के सिस्टम के वक्त कि कौन सा हम लोगों का एयरप्लेन कौन सा है, तो वो भी हम लोग के लिए एसेंशियल इन्फॉर्मेशन नहीं है बुकिंग के वक्त, सही है। उसके बाद टिकट प्राइस, बिल्कुल जाहिर सी बात है ज़रूरत होगी। उसके बाद number of seats in aircraft, इससे हम लोगों को कोई काम आ, काम नहीं लेना इसमें कि भाई मुझे पाँच सीट्स मेरे पास अवेलेबल हैं या नहीं है, या कितनी सीट्स हैं एयरक्राफ्ट के अंदर, फॉर एग्जांपल फाइव थाउजेंड सीट्स हैं या फोर थाउजेंड सीट्स हैं, ये बुकिंग के वक्त मेरे मेरे लिए कोई भी रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन नहीं है। तो मैं क्या करूँगा, number of seats in aircraft को not essential consider करूँगा। अच्छा अब सुनो, ज़्यादातर अगर मार्क्सिंग को नोट करो, सही है, एक चीज़ बता रहा हूँ, एक, एक सोचना, लेकिन पहले जैसे मैंने अभी सोच के किया है, सोच के ही करना है इसको, लेकिन ज़्यादातर पास्ट पेपर्स को देखो, मार्क्सिंग को देखो, तो there is always a pattern, एक ज़्यादातर सही एक पैटर्न फॉलो हो रहा होता है। तो अगर उससे किसी भी पॉइंट में फंसो कि तुम लोग कंफ्यूज हो जाओ और तुम्हें एट the and बस आंसर देना है कुछ भी, तो एक पैटर्न के मुताबिक आंसर दे दिया करो, ताकि बिल्कुल ये एंड सिनेरियो बता रहा हूँ मैं, सही है। अगर कभी ऐसा सिनेरियो आ जाए जिसमें तुम लोग फंस जाओ, तो बिल्कुल एंड सिनेरियो के मुताबिक एक पैटर्न छोटा सा रखो कि भाई पैटर्न होता है कि भाई पहला जैसे सही हो गया, दूसरा गलत हो गया, फिर सही हो गया, फिर गलत हो गया, फिर सही हो गया, फिर गलत हो गया। अब अगर मैं कंसिडर करूँ नंबर ऑफ सीट से मुझे नहीं समझ आ रहा, मैंने नोटिस किया कि भाई ये पैटर्न इसमें फॉलो हो रहा है, मुझे कंफ्यूजन हो रही थी, मेरे पास टाइम नहीं बच रहा, तो एक बिल्कुल लास्ट रिजॉर्ट के लिए आप इसको टिक कर सकते हो not essential को, सही है। तो पॉसिबिलिटी है। और उसके बाद मार्क्स को नोटिस किया करो कि अगर तीन मार्क्स हैं तो तीन हो सकता है कि वन पॉइंट फाइव इसके हों, वन पॉइंट फाइव इसके हों, तो थोड़ा बहुत दिमाग भी इस्तेमाल करना होता है इसमें, सही। अच्छा, अब वो क्या कह रहे हैं, identify the technique used to filter out information. ऐसी कौन सी टेक्निक है जिसको फिल्टर आउट करते हैं that is not essential when designing the booking system. ऐसे क्या हम लोग, ऐसी कौन सी टेक्निक है, अभी पढ़ा है भाई हम लोगों ने, इसको हम Abstraction कहते हैं, जिसमें हम लोग फिल्टरिंग कर रहे होते हैं रेलिवेंट और इनरेलिवेंट इन्फॉर्मेशन को, एसेंशियल और not essential information को। Abstraction. बेनिफिट्स क्या होते हैं, कुछ भी लिख सकते हो, हमने ऊपर जो दो डिस्कस किए हैं उन्होंने आपसे एक मांगा है, तो आप इसको कुछ भी लिख सकते हो कि भाई the solution is simplified. ऊपर लिखे हुए दो, मैं एक ही लिख रहा हूँ यहाँ पे, the solution is simplified, the solution is simplified so easier to design, so easier to design. अच्छा, अब वो क्या कह रहा है, identify two additional pieces of essential information. ऐसी क्या चीज़ें हैं जो कि मुझे चाहिए होंगी और ज़्यादा, मतलब हो सकता है कि ज़रूरी नहीं कि ये सारी चीज़ें जहाँ यहाँ पे लिखी हैं बस यही चाहिए हो, तो वो पूछना चाह रहे हैं और कौन सी चीज़ें जो कि एक पैसेंजर को चाहिए होंगी, might need when booking a flight. अभी मैंने दो तीन चीज़ें यहाँ पे भी डिस्कस की थी तुम लोगों को कि अराइवल जो वो है कि कहाँ पे हम लोग पहुँचेंगे, वो भी आप लोगों के पास मेंशन होता है। अराइवल एयरपोर्ट हो गया, अराइवल एयरपोर्ट, इसकी इन्फॉर्मेशन चाहिए होती है कि कहाँ पे पहुँचेंगे भाई हम लोग। उसके बाद हम लोगों के पास सीट नंबर हो गया, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आ सकती हैं। सही जी, ये हो गया जी बेसिक Abstraction के क्वेश्चंस खत्म हो चुके हैं। That's it, अभी तक बस यही दो क्वेश्चंस आए हैं हमारे पास। एक छोटा सा क्वेश्चन है which is related to decomposition, तो उसको ज़रा देख लेते हैं। ये Abstraction से रिलेटेड नहीं है, डिकम्पोजिशन से रिलेटेड है। मैं ज़रा सब समझाना चाह रहा हूँ आप लोगों को, दोनों में फ़र्क समझ आ जाए बस आप लोगों को। चलो जी, वैसे Abstraction खत्म हो चुका है, बस डिकम्पोजिशन का एक छोटा सा क्वेश्चन है थियोरेटिकल, इसको जरा देख लेते हैं यहाँ पे हम लोग। अभी रिसेंट 2022 9618 का क्वेश्चन है। The manager of a cinema wants a program, एक ऐसा प्रोग्राम बनाना चाह रहे हैं सिनेमा के अंदर, which allows the user to, to book seats, book seats, seats को बुक करने के लिए हमें, हम लोगों को एक सिस्टम क्रिएट करना है। The cinema has several screens, each screen shows a different film. Decomposition क्या होती है? किसी भी प्रॉब्लम को ब्रेक डाउन करना। सही है जी, डिकम्पोजिशन किसे कहते हैं? किसी भी पर्टिकुलर प्रॉब्लम को ब्रेक डाउन करना इनटू सब प्रॉब्लम्स और उनको इतना ब्रेक डाउन करना कि वो सॉल्व होने, आ, हम लोग उसको सॉल्व कर सकें, जिसको हम लोग स्टेप वाइज रिफाइनमेंट कहते हैं। Describe the three programs modules that could be used in the design.
तीन ऐसे कौन से मॉड्यूल्स हैं? मॉड्यूल्स मतलब जो आप लोग एक प्रॉब्लम को देखते हो ना, जैसे हमने टच स्क्रीन की एक प्रॉब्लम देखी थी जो 2021 में आप लोगों का सवाल आया था, तो अगर वो मॉड्यूल है तो उसके अंदर उस पर्टिकुलर प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए तीन अलग अलग मॉड्यूल्स चाहिए मुझे। सेट रो, फिर सेट कॉलम, फिर उसके बाद गेट सेंटर। तो इस तरीके से ये तीन अलग अलग मॉड्यूल्स थे जो कि मुझे इस्तेमाल करने पड़े एक चीज़ को करने के लिए, जिस टच स्क्रीन का पॉइंट को फिगर आउट करने के लिए। तो अब वो कह रहे हैं कि कौन कौन से मॉड्यूल्स जो है वो आप लोग यहाँ पे यूज़ कर सकते हो for, uh, creating a particular cinema management system या उसकी बुकिंग सिस्टम अगर आप लोगों ने बनाना है। सही है। अब बहुत सारी चीज़ें लिख सकते हो इसमें, जितना तुम लोग की अपनी मर्जी है, कोई फिक्स मार्किंग स्कीम नहीं है, लेकिन एक्सप्लेन करना है। डिस्क्राइब का मतलब एक्सप्लेन करना ज़रूरी है जो भी मॉड्यूल होगा। फॉर एग्जाम्पल आपने करना है कि भाई calculate cost of booking, calculate cost of booking, इसको एक्सप्लेन करो कि इसमें क्या क्या चीज़ें और आ सकती हैं। एक्सप्लेनेशन से मतलब कभी भी सिर्फ आंसर मत छोड़ा करो। कैलकुलेट कॉस्ट ऑफ बुकिंग, इसमें एक्सप्लेन कर सकते हो कि भाई हम लोगों को, अ, इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं बुकिंग को कैलकुलेट करने के लिए नंबर ऑफ सीट्स और उसकी एक सीट पर, अ, पर बुकिंग की सीट, उसके बाद फिल्म के मुताबिक जो कॉस्ट है उसकी, उसको हम लोग देखते हुए और फिर हम लोग जो है अपनी बुकिंग की कैलकुलेशन करेंगे और उसकी टोटल कॉस्ट को जनरेट करेंगे। तो ये एक हम लोगों के पास एक मॉड्यूल बन गया। सही है। अब उसके बाद हम लोग एक और कर सकते हैं कि भाई बुक अ गिवन, अपने मुताबिक भी सोच सकते हो, मैं भी आप लोगों से मार्क्स दिखाना चाह रहा हूँ और उसके मुताबिक आप लोगों को चाह रहा हूँ कि सोच लो उसके थोड़ा सा related. Book a given number of seats for a particular screening, ये एक और मॉड्यूल हो गया, इसको भी एक्सप्लेन करना है। सीट्स को बुक करने का तरीका आपने उसमें देखा कि भाई आ, कौन सी आप लोगों की जो स्क्रीन आप देखना चाह रहे हो, जो पर्टिकुलर फिल्म आप देखना चाह रहे हो, उसके मुताबिक आपने इसको जज किया कि कौन सी चीज़ हम लोग जो है किस पर्टिकुलर सीट को बुक करना चाह रहे हैं, तो वो भी आप लोग कर सकते हो। उसमें आप लोगों का सीट नंबर जो है वो रिटर्न करवा सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें इसमें लिख सकते हो। मॉड्यूल नंबर थ्री को देखते हैं और कौन सी चीज़ आ सकती है भाई। अच्छा, allow the user to search for available seats, allow the user to search for available seats. क्या मतलब यूजर्स को एक तरीके से ऑप्शन मिल जाएगा जो कि आप लोग एक पर्टिकुलर सीट्स को जो है कि कौन कौन सी सीट्स कहाँ कहाँ अवेलेबल है हमारे पास, फ्रंट रो में है, बैक रो में है, जो भी है, मिडिल रो में है, तो वो आप लोग इसमें सर्च कर पाओगे। वो कैसे होगा कि आप लोग काउंटिंग भी करवा सकते हो उसके अंदर, बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। और उसको क्या रिटर्न करवाएंगे कि सीट्स आर अवेलेबल और not available, how many seats are available, कहाँ पे अवेलेबल है, तो वो सब चीज़ें उसको हम लोग रिटर्न करवा सकते हैं या आउटपुट करवा सकते हैं। पार्ट बी देखते हैं। Two types of program modules may be used in the design of program. Identify the type of program module that should be used to return a value. बहुत मुश्किल सवाल था। ऐसा कौन सा मॉड्यूल है जो कि रिटर्न करवाता है? It is your function.
That's it. तो ये हो गया जी आप लोगों का डिकम्पोजिशन, your Abstraction. अच्छा, अब जो है मैं कुछ आहिस्ता आहिस्ता करके वीडियोस अपलोड कर रहा हूँ, एक दो तीन क्वेश्चंस मुझे आप लोगों से कर, आप लोगों को करवाने, तो उसको हम लोग देख लेंगे इसके बाद, सही है। बाकी इंशाल्लाह good luck with your preparation. इंशाल्लाह आप लोग कल पेपर है आप लोगों का, तो कुछ चीज़ें जो है मैं अभी रिसेंट और एक दो वीडियोस और अपलोड कर रहा हूँ which is related to paper examination attempting guide के तौर पे, कि पेपर को अटेम्प्ट किस तरीके से करना होगा, किस तरीके से अप्रोच उसको देखनी है, तो वो हम देखेंगे अभी एक दो वीडियोस के अंदर भी आ जाएंगी थोड़ी सी देर में, तो उसको भी हम लोग देखते हैं अभी, ठीक है। चलो जी, अल्लाह हाफिज़।